जटपट दुकान, स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने ता बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान रूस और यूक्रेन, दुनिया भर में बड़ी संख्या में गेहुं का निर्याद करते हैं लेकिन दोनों देशों के बीच जारी यूद की वज़ा से रूस और यूक्रेन का गेहुं कारोबार प्रभावित हुआ है ऐसे में ये स्थीती भारती गेहुं के पक्ष में जाती वी दिख रही है जिसके तहट सुडान और थाइलेंड भारती गेहुं के नई खरीददार बनकर उभरे हैं एक मीडिय रिपोर्ट में क्रिशी और प्रसंस्क्रित खादे उत्पार निर्याद विकास प्रदीकरण यानि की अपीडा के चेर्मेन के हवाले से ये जानकारी प्रकाशित हुई है दुनिया भर में गेहूं का निर्याद करने वाले देशों को गेहूं की आपूर्ती करने में भारत अवल है मौजूदा समय में भारत दुनिया के पांच सबसे अधिक गेहूं की खपत करने वाले देशों को गेहूं की आपूर्ती करता है अपीडा के अनुसार रूस यूकरेन संकट भारत के लिए महत्तपून समय है इस समय में हम भारतिक गेहों के निर्यात को बढ़ा सकते हैं दुनिया भर के कई देश अपनी गेहों की जरुतों के लिए दूसरे देशों पर निर्वर है इस सूची में टॉप दस देशों की बात करें तो इसमें इजिप्ट, इंडोनेशिया, टर्की, इटली, अलजीरिया, फिलिपीन्स, जपैन, मौरोको, ब्राजिल, बांगलदेश, कोरिया, नीदरलेंड और स्पेन शामिल है वही अपीडा के आखलों के अनुसार मौजूद समय में भारत, बांगलदेश, इंडोनेशिया, फिलिपीन्स, नैजीरिया और जपैन को गेहु निर्याद कर रहा है जबकि बाकी बचेवे देश अभी तक अपनी गेहुं की जरूतों के लिए अमेरिका के साथ ही रूस यूकरेन जैसे देशों पर निर्वर थे लेकिन रूस यूकरेन यूद के चलते कई देशों में भारतिक गेहुं की मांग होने लगी है बीते कुछ वर्षों में भारतिक गेहुं विदेशों में अपनी जगा बनाने में कामियाब रहा है जिसके तहद बीते पाँच वर्षों में भारतिक गेहुं के निर्यात में 8 फीजदी की बड़ोतरी हुई है बीते दिनों केंद्रिये इवं किसान कल्यान मंत्री नरेंद्रि सिंग तोमर की तरफ से लोक सबा में जो आगड़े प्रस्तूत किये गए थे उसमें ये जानकारी सामने आई है आगड़ों के अनुसार भारत ने वर्ष 2016-17 के दोरान 265.6 लाग कुईंटल भारती गेहों का निर्याद किया था जिसका मूले 447.85 करूर रुपे था वहीं 2020-21 में 2154.97 कुईंटल भारती गेहों का निर्याद किया गया है जिसका मूले 4173.08 करूर रुपे रहा आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान